कि आजय के निल में चैजाच का मतलब है सुमंदर का सबसे ज्यादा पाउर्फुल शिकारी औरका एक किलर वेल है ट्विन इंजिन डेक बेस्ड फाइटर प्रोग्राम का औरका डिजाइन एक क्लीन शीट डिजाइन नहीं है जैसा कि कुछ मेडिया रिपोर्ट से बता रही थी ये एक पहले से मौझूद डिजाइन के उपर बेस्ड होगा तांकि इसको ड्वेल्प करने के लिए जो टाइम लगेगा उसको कम किया जा सके और ये मीडियम वेड फाइटर प्रोग्राम की सेम नोज और फ्रन्ट फ्यूजलेज और कॉकविट सेक्शन को जूज करेगा लेकिन इसमें चेंज़स मीड फ्यूजलेज और रियर सेक्शन में किये जाएंगे जो की रेंटर में देखे जा सकते हैं मीड फ्यूजलेज सेक्शन एक बड़े एर इंटेक और लॉंगर स्पाइन को कॉमडेट करेगा जी ज्यादा एक्वेड़ मेंट को कॉमडेट कर सकेगा और इसके साथ ही ज्यादा इंटरनल फ्यूल भी कैरी कर सकेगा और इसके साथ ही ये कैनेट्स को भी स्पोर्ट करेग जैसे इसे superior maneuverability मिलेगी औरका में next generation wide area display जैसी cockpit टेकनोलोजिस लगाए जाएंगी और इसके साथ ही इसमें side stick controls भी लगाए जाएंगे जो medium weight fighter program में भी यूज़ किये जाएंगी और इसके साथ ही इसमें same high power digital flight control computer भी होगा और इसके साथ ही इसमें medium weight fighter jet जैसा ही उत्तम A.E.S. से fire control डार भी होगा और इसके साथ ही सर्च and track system भी होगा दुश्मन के aircraft को हन्डाउन करने के लिए इसके साथ ही नेवी और ADN डिसाइड किया है कि इसमें conformal fuel tanks भी अड़ किये जाएंगे जिसके साथ जह जादा additional fuel करी कर सकेगा और इसका drag भी reduce होगा और इसकी range speed और acceleration भी improve हो जाएगी ऐसा करने के लिए इसमें wing tip drop tanks भी add नहीं करने पड़ेंगे medium weight fighter jet के जैसे ही औरका में भी 11 hard points होगे जो की wing lip python को feature करेंगे close combat missiles जैसे की A.S.R.M. को करी करने के लिए औरका का maximum take off weight 24 tons का होगा जो की medium weight fighter jet के 17.5 tons से बहुत ज्यादा है इंडिया नेवी ने 16.5 tons LCA Mark II design को पहले reject कर दिया था क्योंकि इसमें single engine operation risk था और इसमें thrust to weight ratio की भी problem थी क्योंकि C level पर ये ज्यादा payload carry नहीं कर पाएगा इंडिया नेवी बहुत पहले से चाहती थी कि उसे एक twin engine aircraft मिले और का career section 2 general electric F414 GE INS6 engine को house करेगा जो की एक दूसरे के नस्दीक लगाए जाएंगे जैसे की F18 fighter jet में लगाए गए हैं ताकि center of gravity को maintain किया जा सके लेकिन अभी भी further research की जा रही है ताकि optimal control and stability को find किया जा सके इस further research के बाद ही ये design को freeze किया जाएगा medium weight fighter jet के 17.5 ton के maximum take off weight से और का के 24 ton के take off weight में तकरीबन 7.5 tons का जम आया है लेकिन इसमें तकरीबन 1 ton का weight second engine और engine casing और longer mid section और rear section के कारनाएगा और इसके साथ ही इसमें 1.5 दो ton की added fuselage weight भी होगा इसके साथ ही और का के लिए estimate किया गया है कि इसका wing span medium weight fighter jet के wing span से तकरीबन 2 meter बढ़ा होगा इससे कारनाएगा इसका weight भी बढ़ जाएगा और का के under carriage fuselage को strengthen किया जाएगा तांकि इसे aircraft के उपर deck landing में असानी हो और इसके साथ ही इसमें stronger landing gears भी लगाए जाएगे तांकि control crash landing में aircraft को बचाया जा सके इसके साथ ही और का में longer range और higher payload carrying capability भी होगी दो F414 engine के इस्तिमाल से इसे 196 KN का thrust भी मिलेगा और इसके साथ ही इसे excellent thrust to weight ratio भी मिल जाएगा इन engines के साथ और का maximum payload के साथ गर्मी की conditions में भी वीड़ सकेगा तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना है प्लीज लाइक शेर और सबस्क्राइब अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जू लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जैहन्त बंदे मात्रम